हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? एक और नई रेसिपी के साथ हम आए हैं आपके इस चैनल पर। तो ये रेसिपी है Chiken tikka की और इसे हम बनाएंगे पैन में। बड़ा ही delicious, मज़ेदार, यम्मी होता है। तो आप इसे Ramzan में बनाएं, आपको बहुत अच्छा लगेगा और झटपट तैयार होने वाली recipe है। इंग्रेडिएंट्स नोट करें इसकी। सबसे पहले हम चिकन को लेंगे, टिक्का मसाला लेंगे और लेमन जूस लेंगे। फिर हम ऐड करेंगे इसमें दही और हम लेंगे थोड़ा सा ज़रदा कलर। तो आए स्टार्ट करते हैं recipe को। सबसे पहले हम एक बॉल में दही को ऐड करेंगे और दही के बाद हम लेंगे Chiken tikka मसाला और इसे ऐड करने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा लेमन जूस। लेमन जूस को भी इसमें डालने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स करें और इसे आप मसाले को अच्छे से मिला लें। मसाला हमारा हो गया है रेडी और अब हम इसमें डालेंगे चिकन, जो कि हमने अच्छे से साफ़ करके वॉश की हुई है और अब हम उस चिकन को भी इसमें शामिल करेंगे। तो Ramzan में आप इसे सुबह के टाइम बना कर रख दें और दो तीन घंटे आप इसे मैरिनेशन के लिए रख दें। जितनी अच्छी मैरिनेट होगी आपका Chiken tikka उतना ही सॉफ्ट, जूसी और टेस्टी बनेगा। तो हमने इसको अच्छे से मैरिनेशन करनी है और आप इसे बच्चों को इफ्तारी में बना कर दें। इस पे ज़्यादा मेहनत नहीं है। आप इसे मैरिनेट करके जब रख देंगे तो ये फ़ौरन शाम में बहुत अच्छे से गला गल भी जाएगा और अच्छे से बन जाएगा। तो मैरिनेट करके हम इसे दो घंटे के लिए रेस्ट में रखेंगे। जब ये दो घंटे के बाद हमने थोड़ा सा पैन में ऑयल लिया है। ऑयल जब गर्म हो जाए तो हम इसमें चिकन को ऐड करेंगे। चिकन को अच्छे से एक तरफ पहले हम गोल्डन ब्राउन करेंगे और फिर हम दूसरी साइड उसकी पलटेंगे। तो ये डिश मेरे बच्चों को बहुत पसंद है और अक्सर हम बनाते हैं। तो चिकन भी आजकल बहुत महंगी हो चुकी है और बाहर का वैसे भी डॉक्टर जो हैं वो कहते हैं कि अवॉइड करना चाहिए खाना। तो आप कोशिश किया करें कि घर में ही हम इस तरह Chiken tikka बनाएं और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करें। तो एक तरफ देखिएगा हमारी हल्की सी गोल्डन हो गई है और इसका कलर भी बहुत अच्छा आ रहा है। तो हमने दूसरी साइड इसकी पलटनी है, उसको चेंज करना है और इसे अच्छे से जब फ्राई हो जाए तो हम यही दही में इसका जो पानी था उसी में ये गल जाएगी और हम इसको अच्छे से पकाएंगे।
तो आप घर में ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। ये देखिए हमारी चिकन जो है अब इसी में जो दही का पानी था वो भी निकलने लगा है। तो एक तरफ़ मैंने बनाया है बच्चों के लिए पराठा। तो मैंने आटा लिया है और उसमें नमक और ऑयल डालकर उसे अच्छे से गूंद कर मैंने इसके बनाए हैं पराठे। आप इसके साथ नान भी यूज़ कर सकते हैं और आप चपाती भी ले सकते हैं। लेकिन मेरे बच्चों को पराठा पसंद है तो इसलिए मैं इसके बनाऊंगी घर में क्रिस्पी और मज़ेदार पराठे। तो पराठा रेडी हो रहा है, एक तरफ Chiken tikka जो है वो भी गलने के लिए रखा हुआ है। तो पराठे इसके साथ बहुत अच्छे लगते हैं। तो हमने पराठे बना लिए। अब देखें चिकन भी हमारा बिल्कुल रेडी है। तो मैंने इस पर कोयले को पकाकर उसका धुआं या उसकी स्टीम दूंगी और स्मोकी जो उसका फ्लेवर है वो चिकन में आ जाएगा और इससे वो और भी अच्छा लगेगा, खाने में टेस्टी लगेगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छी रेसिपी है। और ये देखें, ये मैंने गार्निश के लिए जितना भी है रख लिया है। और रायता भी मेरा रेडी है। रायते में मैंने हरा धनिया, पुदीना और हरी मिर्चें डालकर रायता बनाया है। तो ये देखिए हमारे Chiken tikka की लुक कितनी अच्छी आ रही है। तो आप भी इसे बनाइएगा। अब हम इसे डिश आउट करेंगे और हम इसे खाएंगे मज़े के साथ। तो इसको मैंने प्लेट में निकालना है। ये देखें, आप इसे Ramzan में ज़रूर बनाएं और ये बहुत अच्छी रेसिपी है। जब आप इसे ट्राई करेंगे तो ये आपके घर वालों को बहुत पसंद आएगी। और आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताया करें और इसको ज़रूर ट्राई करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, हमें कमेंट्स में अपने कमेंट्स जो हैं वो ज़रूर बताया करें कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लग रही है, अच्छी लग रही है कि नहीं लग रही। और अगर कुछ गलत है तो भी बताया करें। तो ये हो गया जी हमारा खाना रेडी। तो हम इसे अभी फैमिली के साथ मिलकर खाएंगे, टेस्ट करेंगे। तो आप इसके चिकन पराठा जो है इनके चिकन और पराठे के रोल भी बना सकते हैं। तो अभी मैं एक रोल बनाकर दिखाऊंगी आपको। तो मैं अपने बच्चों को अक्सर घर में इस तरह Chiken tikka और उसके रोल वगैरह बनाकर देती हूँ। तो मैंने पराठा लिया है, इसी में मैंने ऐड किया है चिकन को। एक लेयर चिकन लगाने के बाद दूसरी मैंने इसमें दही और रायते की जो लेयर है वो बनाई है और फिर इसमें प्याज बहुत अच्छे लगते हैं। तो आप भी अपने बच्चों को इस तरह Chiken tikka का रोल बना कर दें, उनको बहुत अच्छा लगेगा। आप कहीं लंच में भी बच्चों को दे सकते हैं, पिकनिक पर जा रहे हैं तो भी आप इस तरह रोल जो है वो लेकर जाएं। तो ये देखें इस तरह रोल जो है हमारा तैयार हो गया है। और ये देखिए कितनी अच्छी इसकी लुक आ रही है। तो मैंने इसको ट्राई किया, बहुत अच्छा था। अब रायते के साथ इसको खाएंगे और आप यकीन करें बहुत ही टेस्टी था। तो हमारा Chiken tikka हो गया रेडी। इंजॉय करें अपने प्यारों के साथ। अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़।